नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मौसम को लेकर आ रही है। दोस्तों आपको बता दें, आज 10 राज्यों में भयंकर ओलावृष्टि और बारिश के संकेत बताए गए हैं। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि एक और तेजी से बढ़ रही है धूल भरी आंधी और अगले 12 घंटों के लिए ये सबसे बड़ा खतरा है। दोस्तों डस्ट स्टॉर्म का अलर्ट है जो मौसम विभाग के द्वारा जारी कर दिया है। भारत के अलग अलग हिस्सों में मौसम का सितम वैसे तो देखने को मिल रहा है, पहाड़ों पर भारी बर्फबारी हो रही है, तो जो मैदानी इलाके हैं यहाँ पर दोस्तों राज्यों में कहीं-कहीं बारिश तो कहीं-कहीं कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ रहा है। और इसी के साथ में जो हवा है, शीतलहर भी इतनी तेज गति से चल रही है कि दोस्तों 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार इसकी मापी गई है। वहीं घने कोहरे ने भी अधिकांश शहरों में जनजीवन पर असर डाल दिया है। समूचे उत्तर भारत में ऐसे ही हालात हैं। ताज़ा खबर गुजरात और राजस्थान से आ रही है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है कि इन दो राज्यों की ओर धूल भरी तेजी से आगे बढ़ रही है दोस्तों भयंकर आंधी। अगले 12 घंटे जोखिम भरे हैं, लोगों को अलर्ट रहने को कहा गया है। यह तूफान पाकिस्तान से आ रहा है, जहां सामान्य जनजीवन पर खासा असर पड़ा है। ऐसे, ऐसा ही दोस्तों आशंका भारत में भी जताई जा रही है। पाकिस्तान से मिली जानकारी के अनुसार कराची में उस समय अफरा तफरा मच गई जब पा-, पश्चिमी पाकिस्तान से चली धूल भरी आंधी ने यहाँ की सामान्य जनजीवन को दोस्तों अस्त व्यस्त कर दिया है। अब, अब दोस्तों आपको बता दें कि गुजरात और जो राजस्थान है पाकिस्तान से सटे हुए राज्य हैं, तो इसका असर राजस्थान में भी देखने को मिलेगा और राजस्थान में भी धूल भरी जो भयंकर आंधी आ रही है दोस्तों यह पड़ने वाली है। और इसी के साथ में अगले 3-4 दिनों तक दोस्तों जो शीतलहर है वो भी पड़ने वाली है। आपको बता दें राजस्थान के लगभग 12 जिलों में ओलावृष्टि हो रही है और इससे जो किसानों की फसलें हैं वो दोस्तों पूरी तरह से बर्बाद हो गई हैं। लगभग 70% जो फसलें हैं उनका नुकसान हुआ है। इससे पहले जो नुकसान हुआ था उसकी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा गिरदावरी करवाकर मुआवजा देने की दोस्तों व्यवस्था भी की गई है। इसी के साथ में दोस्तों आपको बता दें अगले 24 घंटों का हाल देश के 10 राज्यों में किस प्रकार का रहने वाला है, कहां पर ओलावृष्टि होगी, कहां पर भयंकर बारिश होगी तथा कहां पर कड़ाके की ठंड और घना कोहरा पड़ने वाला है। तो दोस्तों आपको बता दें इन राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में भी मौसम ऐसे ही रंग दिखा रहा है। मध्य प्रदेश से बड़ी खबर सामने आई है कि यहाँ पर पूरी तरह से बादल छाए हुए हैं और दोस्तों यहाँ पर भयंकर बारिश की आशंका है। वहीं बात करें दोस्तों 24 जनवरी से 30 जनवरी तक इसी प्रकार का मौसम रहने वाला है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार सोमवार और मंगलवार को यूपी के केसहारनपुरा, देवबंद, नजीबाबाद, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, हस्तिनापुर, चांदपुर, किठौर, अमरोहा, मुरादाबाद, गढ़मुक्तेश्वर, संभल के आसपास हल्की तीव्रता रुक रुक कर बारिश बूंदाबांदी जारी रहेगी। इस कारण तापमान में भी गिरावट आने वाली है। तो दोस्तों आपको बता दें पाकिस्तान से जो ये तूफान उठा है धूल भरी आंधी का, इससे सबसे ज़्यादा जो नुकसान है गुजरात और राजस्थान को होने वाला है।
वैसे आपको बता दें कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, दिल्ली और दोस्तों ये ऐसे राज्य हैं यहाँ पर भयंकर बारिश और ओलावृष्टि की अगले 24 घंटों में संभावना जारी रहने वाली है और यह क्रम दोस्तों दो या तीन दिनों तक जारी रह, रहने वाला है। मौसम से संबंधित सारी अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। आप अभी ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें तथा आप किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं कॉमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।